जिंदाबाद। चीफ साहब। जिंदाबाद। चीफ साहब। जिंदाबाद। सरपंच साहब। जिंदाबाद। सरपंच साहब। जिंदाबाद।
अस्पताल में भारी बहुत थी। सड़क पर दोबारा कट कट कुट के तो।
तो आप देख रहे हैं कि जो आज जो है जो चीफ हमारे बीजेपी लीडर के हैं सतपाल मन्हास जी, उन उनकी विज़िट जो है आज कारी कारी छतरा पंचायत में थी। तब हम इन इनसे बात करना चाहेंगे कि क्यों आज जो है इन्होंने जो है इस पंचायत में विजिट विजिट की, क्या बात थी जो आज यहाँ ये यहाँ पर आए, खुद जो है चलकर जो है इस रोड का जो है मायना कर रहे हैं। तो हम इन्हीं से बात करेंगे। सर धन्यवाद आपका।
सबसे पहले मैं आप मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने मेरे साथ यहाँ पे आने का कष्ट किया। इतने टफ टेरेन पे चढ़ के जो है पहाड़ी इलाका चढ़ के आप यहाँ पे आए हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। मेरे साथ मेरे मंडल प्रधान श्री अंजल कोतवाल जी हैं, मेरे साथ सरपंच खलेनी के हैं श्री काशीनाथ चोपड़ा जी हैं, मेरे साथ यहाँ के लोकल जो हैं फारूक साहब हैं, मेरे साथ यहाँ के सरपंच जो है कारी छतरा के हैं कुलदीप जी हैं, और काफ़ी लोग जो यहाँ के जो हैं मेरे साथ यहाँ पे आज इकट्ठे हुए हैं। और मैं जब रिटायरमेंट के बाद जब मैंने पार्टी ज्वाइन की और मैंने अपने इन इलाकों में घूमना शुरू किया तो लोगों की मुश्किलात का मुझे तब अंदाज़ा हुआ, पता चला कि रोड कनेक्टिविटी, जबकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारी रोड्स दी भी हैं, उसके बावजूद भी पहाड़ी और दुश्वार टेरेन होते हुए हमारे कई गांव जो हैं अभी भी पिछड़े हुए हैं, जहां पे रोड कनेक्टिविटी नहीं है। इसी कड़ी में हमारा टांगोरना एक गांव था जो काफ़ी रोड से दूर था, दो तीन किलोमीटर दूर था, और पहाड़ी होने की वजह से इनकी डिमांड जो है हमारे कारी छतरा के सरपंच जी कुलदीप जी लेके आए। इनके साथ फारूक साहब और दीगर जो हैं यहाँ के मोअज़्ज़ज़ लोग जो हैं वो मेरे पास आए खलेनी में। इन्होंने अपनी डिमांड रखी कि मेरे इलाके में जो हैं ये दो सड़कें जो हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, एक टांगोरना की और दूसरी जो कारी छतरा की थी। तो मैंने उस टाइम तो इनको वादा किया था कि मैं ज़रूर इसमें कोशिश करूँगा, और ये शायद इन लोगों की खुशकिस्मती है कि इनके जो है मैं ये दोनों रोड्स जो हैं सैंक्शन करवाने में कामयाब हो सका। ये कुलदीप जी की ईमानदारी का नतीजा है कि जिस तरीके से ये अपनी पंचायत में काम करते हैं, जिस तरीके से इन्होंने जो है यहाँ के भाईचारा को मेंटेन रखा हुआ है अपना हिंदू मुस्लिम, तो शायद उसी की कोई ताकत मेरे अंदर आई और मैं जो है ये ऊपर से स्टेट सेक्टर में यहाँ की एक ही पंचायत की जो है दो सड़कें जो हैं सैंक्शन करवाने में कामयाब हो सका। इस सड़क के लिए जिस पे अभी हम खड़े हैं, जो लोगों ने हल्लाशेरी से काम शुरू किया था, ये सरकार के प्रोजेक्ट्स होते हैं, हल्लाशेरी से नहीं बन सकती हैं सड़कें, लेकिन मैं दाद देता हूँ यहाँ के लोगों को कि जिन्होंने इतनी हिम्मत रखी और अपने लेवल पे ही इन्होंने मशीनें लगा के एक सवा किलोमीटर जो है ये टेम्परेरी जो है अर्थ फर का काम किया और उन लोगों को, उन ज़मींदारान को जिन्होंने ये लैंड जो है उस अपनी ज़मीन में से जो है सड़क निकलने दी। मैं उन लोगों को भी आश्वासन देता हूँ कि जिनकी ज़मीन से ये सड़क निकली है, उनको गवर्नमेंट की तरफ से जो है पूरा कंपनसेशन जो मिलेगा। जैसे ही इसका रोड जो है टेंडर लगता है डिपार्टमेंट के थ्रू, तो जहाँ जहाँ से जिस अलाइनमेंट से जिस से गुजरेगी वहाँ पे जो जो जिसकी ज़मीन आएगी उनको पूरा कंपनसेशन भी मिलेगा और ये सड़क जो है ये हम जो है इसको टांगोरना पहुँचाने में कामयाब हो जाएंगे। इस साल हमने पंद्रह लाख रुपए गवर्नमेंट ने इस पर रखे हुए हैं, पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप काम कंट्रैक्टर जब भी आता है, काम होता है, हमारी प्रोग्रेस यूटिलाइजेशन जाएगी तो गवर्नमेंट और भी पैसे देने के लिए तैयार है, वैसी कोई बात नहीं है। बीजेपी गवर्नमेंट है सेंटर में, मोदी जी की गवर्नमेंट है, जो वहाँ से है, पैसे की कोई कमी नहीं है। स्टेट में जो हैं इस वक्त जो है उन्हीं के थ्रू जो है वहाँ से सारी यहाँ की डेवलपमेंट की जो है निगरानी हो रही है और अब लोगों को भरोसा आ रहा है कि जो है हमारे काम हैं, हमारी डेवलपमेंट के काम हैं, जो आगे भी आइंदा भी जो है वो होते रहेंगे। इन्हीं अल्फाज के साथ एक बार फिर मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने बड़ी मेहनत की, आप लोगों की मेहनत आखिरकार जो है रंग लाई है और ये सड़क जो है आपकी।